तो आज इस वीडियो की शुरुआत यहां से कर लेते हैं कि tejashwi yadav संभल नहीं पाएंगे तो पार्टी फिर टूटेगी। और आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से राजद के एक बड़े नेता का फिर से मोह भंग होने वाला है। श्याम रजक जब पार्टी छोड़ने वाले थे उससे ठीक सात दिन पहले हमने आपको बताया था कि राजद के एक दलित नेता राजद का साथ छोड़ देंगे, lalu prasad yadav से उनका मोह भंग हो चुका है। और ठीक सात दिन बाद श्याम रजक ने पार्टी के तमाम पदों से इस्तीफा दे दिया। और अब एक बड़ा खुलासा हम ये भी करने जा रहे हैं कि बहुत जल्द पार्टी के एक बड़े नेता पार्टी का साथ छोड़ेंगे। एक ऐसे नेता जो lalu prasad yadav के संघर्षों के साथी रहे हैं, एक ऐसे नेता जो lalu prasad yadav के साथ लगातार रहे हैं, वो भी अब पार्टी छोड़ेंगे और उनका भी वही कारण होगा जो श्याम रजक का कारण था। श्याम रजक का कारण ना सिर्फ ये था कि पार्टी ने उनको टिकट नहीं दिया, बल्कि उनका कारण ये भी था कि प्रदेश अध्यक्ष से उनकी बन नहीं पाई। पर एक ऐसा प्रदेश अध्यक्ष जो सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार को आगे बढ़ा रहा है, वो देख रहा है कि जब राष्ट्रीय अध्यक्ष अपने परिवार को आगे बढ़ा रहे हैं तो मैं प्रदेश अध्यक्ष होकर ऐसा क्यों नहीं कर सकता। एक ऐसा प्रदेश अध्यक्ष जो लगातार अपने बेटा को आगे बढ़ा रहा है। अगर एमएलसी का चुनाव होगा तो बेटा चुनाव लड़ेगा, अगर लोकसभा का चुनाव होगा तो बेटा चुनाव लड़ेगा, विधानसभा का चुनाव होगा तो बेटा चुनाव लड़ेगा। तीन बेटा, तीनों बेटा को चुनाव लड़ाने के लिए जगदानंद सिंह एरी चोटी का जोड़ लगा चुके हैं। जब बक्सर लोकसभा क्षेत्र की हम बात करें तो बक्सर लोकसभा क्षेत्र में कभी lalu prasad yadav के साथ जगदानंद सिंह भी सांसद हुआ करते थे। जब lalu prasad yadav सारण से सांसद हुआ करते थे तो वो बक्सर से सांसद हुआ करते थे। उसके बाद lalu prasad yadav ने अपनी राजनीतिक विरासत अपने परिवार को दी। lalu प्रसाद हटे तो राबड़ी देवी चुनाव लड़ी, राबड़ी देवी चुनाव लड़ने से मना की तो उनके समधी चंद्रिका राय चुनाव लड़े। अब चंद्रिका राय से जब नहीं बनी तो बेटी रोहिणी आचार्य को चुनावी मैदान में उतारा। उसी तरीके से जगदानंद सिंह ने बक्सर में सेट किया कि जगदानंद सिंह जिस विधानसभा से थे, रामगढ़ विधानसभा, वो विधानसभा खाली हुआ तो बेटे सुधाकर सिंह को चुनाव लड़ाया और लोकसभा लड़ने गए। अब जब लोकसभा खाली हुआ तो बेटे सुधाकर को चुनाव लड़ाया, बेटा सुधाकर जो है वो सांसद बन गए।
अब एक बेटा, छोटा बेटा अजीत जिसका नाम है, वो जेडीयू में, जेडीयू से उसको राजद में बुलाया गया कि आओ और राजद में रहो, सीट खाली होने वाली है, वहां से तुम चुनाव लड़ना। और अब छोटे बेटे अजीत भी तैयारी कर रहे हैं। जो बड़े बेटे हैं उनको भी एमएलसी का चुनाव लड़ाया जा चुका है, जो कि हार गए। और यही सब देखकर पार्टी के जो वरिष्ठ नेता हैं, जो बड़े नेता हैं, उनका पार्टी से मोह भंग हो रहा है कि झंडा हम ढो रहे हैं, झंडा कार्यकर्ता ढो रहे हैं, लाठी कार्यकर्ता खा रहे हैं, और जब टिकट देने की बारी आ रही है तो जगदानंद सिंह के बेटे को टिकट दिया जाएगा। अरे राष्ट्रीय अध्यक्ष के परिवार को आगे बढ़ाया जा रहा है, उसमें समझ में आ रहा है कि परिवार की पार्टी है तो परिवार आगे बढ़ रहा है। tejashwi yadav, tej pratap yadav, मीसा भारती, रोहिणी आचार्य, राबड़ी देवी, lalu prasad yadav, ये चलता है कि भैया lalu prasad yadav की ही पार्टी है और ऐसे भी परिवारवाद का ठप्पा लग ही गया है तो परिवार को आगे बढ़ाते हैं। हालांकि lalu prasad yadav कोई पहले व्यक्ति नहीं है, चाहे पहले ऐसे नेता नहीं है जो परिवार को आगे बढ़ा रहे, जिनको मौका मिला उसने परिवार को आगे बढ़ाया। चाहे आप बात कर लीजिए रामविलास पासवान की, रामविलास पासवान ने पहले अपने भाइयों को आगे बढ़ाया, फिर अपने बेटे को आगे बढ़ाया, फिर भाई के बेटे को आगे बढ़ाया। आप जीतन राम मांझी की बात कर ले, जीतन राम मांझी ने पहले बेटे को आगे बढ़ाया, फिर बेटी को आगे बढ़ाया, उससे भी नहीं चला तो समधन को आगे बढ़ाया। तो परिवारवाद सब जगह पर है। लेकिन बात अब यह है कि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष परिवारवाद कर ही रहे, प्रदेश अध्यक्ष भी परिवारवाद कर रहे हैं, और इसकी वजह से पार्टी में एक बड़ी टूट हो रही है। जो भी जा रहा है उसके मन में एक सवाल जरूर रहता है कि ऐसा प्रदेश अध्यक्ष को इस तरीके से पार्टी ने क्यों रखा है। एक समय में अब्दुल बारी सिद्दीकी का भी मोह भंग हो गया था। हालांकि lalu prasad yadav ने बहुत मान मनोबल के साथ उनको रखा। एक समय ऐसा भी था कि रघुवंश प्रसाद सिंह का भी मोह पार्टी से भंग हुआ था। उस समय रघुवंश प्रसाद सिंह ने भी जगदानंद सिंह के ऊपर सवाल उठाया था कि ऐसा प्रदेश अध्यक्ष जो हिटलर शाही है, और अब पार्टी का एक बड़ा Brahmin नेता, नाम नहीं लेंगे, नाम बहुत जल्द हम आपके सामने रखेंगे, लेकिन एक संकेत कि पार्टी का एक बड़ा Brahmin नेता जो lalu prasad yadav के साथ राजनीति करना शुरू करता है, जो जेपी मोमेंट में शामिल रहता है, जो lalu prasad yadav के दुख सुख का साथी रहता है, जिस Brahmin नेता पर tej pratap yadav आग बबूला रहते हैं, अब वो पार्टी छोड़ने जा रहा है। ये बहुत जल्द इसका खुलासा भी होगा।
के एक बड़े ब्राह्मण नेता, जिसका आज भी श्याम रजक से बात होता है पार्टी छोड़ने के बाद, ऐसे ब्राह्मण नेता अब राजद से दूरी बना रहे हैं। राजद को वो अब उन राजद का साथ छोड़ रहे हैं, क्योंकि उनको भी अब ऐसा लग रहा है कि पार्टी में हमारी कोई पूछ नहीं। हालांकि उनको भी मौका मिला तो उन्होंने भी अपने बेटे को आगे बढ़ाया, लेकिन अब वो देख रहे हैं कि यहाँ हमारी पूछ नहीं हो रही है, अब यहाँ से हमारा मोह भंग हो गया है, अब आगे चलते हैं। तो बहुत जल्द एक और खबर आएगी राजद से जुड़ी हुई कि राजद का एक और बड़ा जो पिलर है वो पिलर गिर गया, जिस पिलर पर राजद खड़ी है। राजद दो ही चार पिलर ऐसा है जिस पर अभी भी खड़ी है, उसमें से एक पिलर बहुत जल्द पार्टी छोड़कर जाने वाला है और उस नाम का खुलासा हम अपने अगले वीडियो में करेंगे। अगले वीडियो में बताएंगे कि वो कौन व्यक्ति है, ब्राह्मण नेता। ऐसे अगर आप अनुमान लगा सकते हैं तो लगाइए, लेकिन पार्टी का एक बड़ा ब्राह्मण चेहरा पार्टी छोड़ेगा और राजद से उसका फिर से मोह भंग होगा और वो भी शायद श्याम रजक की तरह ही शायरी लिखकर ये बताएगा कि किस तरीके से हमारा इस्तेमाल हुआ। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.